आज हम लोग एक ऐसी ट्रिक पढ़ेंगे बिलकुल बिना टाइम वेस्ट की वह ऐसी ट्रिक आपको बताएंगे जिससे कि आप बिदिन सेकंड कैलकुलेट कर देंगे कि रेट कॉंस्टेंट की उनिट क्या होती ओर्डर आफ रेक्शन में तो उसके लिएक फार्मूला में बत आएगे आपकी मोल पर लीटर पर सेकंड है ना मस्त एकदम बढ़िया अगर एन की वैलू फर्स्ट ओर्डर के लिए निकालना है तो यहां रख देना यह 0 हो जाएगा जब यह 0 हो गया तो के की वैलू ओ क्या जाएगी सेकंड इनवर्स आ जाएगे तो बच्चो इस ट्रि आपका लीटर पर मोल पर सेकंड यह गर आपको थार्ड ओर्ड के निकालनी तो यहां क्या जाएगा माइनस टू आ जाएगा तो यह बंजाएगा लीटर स्कौरर mole minus 2 mole minus 2 second inverse sum में आएगए यह बात पक्की है देख रहे हैं आप second inverse sum में तो इस तरीके से 0 order, first order, second order, third order, fraction order जो भी निकालना हो fraction में तो भाई लुए है 3 by जैसे n की जगे 3 by 2 रख देजे n की जगे 3 by 2 रख देंगे आप फिर निकाल लेंगे कितनी बहल हुआ जाएगे तो यह बहुत ही बढ़िया ट्रिक है जिससे आप आसानी से calculate कर देंगे कि यह competition में बहुत काम आती है, ट्रिक है यह NEET में बहुत काम आती है, NEET में, J में इन exam में और आपका PGT exam में बहुत जल्दी बिना time waste किये हुए आप calculate कर देंगे यह rate constant k की unit क्या है तो अगर आपको यह trick समन में आई हो पसंद आई हो, यह formula पसंद आया हो तो please इस video को share कर दीजेगा अपने दोस्तों को और अगर channel पर नए है तो इसको subscribe कर दीजेगा और अगर आपको 2022 2022 में होने वाले 12th exam की तयारी करनी है chemistry अपनी बढ़िया करनी है तो अनुस्तर के channel पर बने रहे हैं आपको हम बताएंगे कि chemistry में number 100 out of 100 कैसे लाए जाते हैं हम आपको सिखाएंगे कि 99, 95, 93, 90 above marks अकर लाने हैं तो chemistry का यह channel subscribe कर लिजे यह मेरी guarantee है कि 90 plus number आपके इसी channel के थूआएंगे no tuition, no coaching, no wastage of money thank you, have a nice day